वैष्णव जन तो तेने कहिए पीर पराई जानिए। भाई ये जब शब्द सुनाई देते हैं ना तो कई बार तो गांधी जी की याद आ जाती है और कई बार हमारे ऐसे बहुत सारे गुरुओं की याद आती है जिन्होंने बड़े अच्छे अच्छे मार्ग दिखाए, जिन्होंने बड़े अच्छी अच्छी बातें बताई। और जैसे कबीरदास की बात कर लीजिए, है ना, कि कबीरदास जी एक का एक बड़ा फेमस दोहा है कि भाई काके लागू दो खड़े, भाई गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आप नो गोविंद दियो बताए। यानी गुरु और गोविंद दोनों खड़े, तो समस्या ये है शिष्य के सामने कि भाई पहले किसके पैर छुए जाएं। तो फिर कबीरदास जी कहते हैं कि भाई गुरु ही वो है जिसने जो है गोविंद तक का मार्ग दिखाया, यानी कि आप कह सकते हैं भगवान को पहुंचने का मार्ग दिखाया। तो ऐसे बहुत सारे गुरु हुए हैं हमारे हिस्ट्री के अंदर, ऐसे बहुत सारे टीचर्स हुए हमारे हिस्ट्री के अंदर जिन्होंने एक मार्ग दिखाया, एक रास्ता दिखाया है, एक, एक राह दिखाई है भगवान को पाने की, ईश्वर को पाने की, लोगों तक पहुंचने की। और अलग-अलग आइडियोलॉजीज जो है हमको बच्चे हिस्ट्री के अंदर देखने को मिलती हैं। और आज का जो हमारा चैप्टर है ये भी मैं सीधा-सीधा मार्स से पढ़ाने वाला हूं तुमको, है ना। तो जल्दी से आ जाओ because मेरी आवाज आ रही है और मार्स से स्पेसशिप क्या मेरी लैंड करी, तो मैंने सोचा तब तक तुम लोग से बातचीत कर ली जाए। तो कैसे हो तुम सब? वंस अगेन welcome back आपके अपने बोले तो मजा नहीं लाइफ वाले प्लेटफॉर्म पे, यानी बोले तो भाई जिग्नेश भाऊ आ जाओ जल्दी जल्दी, कहाँ पे आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म यानी pw के ऊपर। तो बच्चे मैं कौन हूं? मैं हूं आपका अपना भाई कुणाल भाऊ, यानी कि आपका अपना फ्रेंड, आपका मेंटोर, आपके साथ बहुत सारी मस्त मस्त बातें करने वाला इंसान, है ना। चलो तो बात बच्चे ये है, अगर मैं बात आपसे करूं कि आज हमारा जो टॉपिक है बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज हम लोग थोड़ी आध्यात्मिक बातें करने वाले हैं। एकदम सर आपको बहुत बढ़िया प्रवचन देने वाले हैं, तो मस्त बेटा सारे भक्तजनों बैठ जाओ यार, ओ मित्रों बैठो, सारे के सारे बैठो, बहुत मजा आने वाला है, बिलीव मी, ठीक है। चलिए तो बच्चे आज क्या करेंगे, सवाल आपके मन में यही है कि क्या करेंगे। तो चलिए इतिहास के पन्नों को पलटते हैं और पलटते हुए आगे बढ़ते हैं। जैसे पहली बात तो हम लोग गॉड की बात करेंगे, भगवान कौन है, हु इज गॉड, राइट। फिर हम लोग बात करेंगे नयानास अलवार्स की, भक्ति मूवमेंट्स की, और साथ ही साथ एल्सवेयर क्या चल रहा था दुनिया में, क्या चल रहा था। क्योंकि क्या है कि अपने घर में जितना भी आपको पता हो, लेकिन पड़ोसी घर में क्या चल रहा है उसमें इंटरेस्ट बहुत आता है, है ना। चला तो चला भाई चला, जल्दी जल्दी चला, जल्दी जल्दी आते हैं हम लोग फटाफट से आज के अपने जबरदस्त वाले टॉपिक पे। तो बच्चे गॉड एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, भगवान एक ऐसे कॉन्सेप्ट है जिनमें बहुत सारे लोग विश्वास करते हैं और बहुत सारे लोग विश्वास नहीं करते। तो जो नहीं मानते भगवान को एथीस्ट कहलाते हैं, जो मानते हैं भैया भगवान के भक्त कहलाते हैं। तो कुल मिलाकर के कहीं ना कहीं हम ऐसा बिलीव करते हैं कि एक साइंटिफिक एनर्जी है या कोई ऐसी पावर जरूर है जो इस यूनिवर्स को रेगुलेट करती है, जो इस यूनिवर्स को चलाती है, और हम सब जिंदा हैं, हम सब फॉर्म, लाइफ फॉर्म्स हमारी जनरेट हुए हैं, उसके पीछे कहीं ना कहीं एक, एक ऐसी पावर है जो कि इनविजिबल है बट एग्जिस्ट करती है। हालांकि कुछ लोगों का मानना है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता और ये सारे अपने आप में नेचुरल प्रोसेसेस हैं। तो अलग-अलग लोगों के बच्चे अलग-अलग विचार हैं। तो आज के जो इतिहास के पन्ने हम पलटने वाले हैं उनमें हम यही विचारों को देखेंगे, इन्हीं थॉट्स को देखेंगे, इन्हीं प्रोसेसेस को देखेंगे, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं भाई।
बिफोर लार्ज किंगडम्स इमर्ज्ड, है ना, बड़े बड़े किंगडम्स के आने से पहले जो लोग थे बच्चों, ग्रुप्स ऑफ पीपल, ठीक है, they had their own gods and goddesses. For example, अगर मैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करूं तो इंडस वैली में दो बड़े मेजर गॉड्स थे, एक आपके पशुपति थे, ठीक है, और दूसरी आपकी मदर गॉडेस थी। इससे पहले की सोसाइटीज की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो वहां पे नेचर की फोर्सेस को जो है काफी लोग वर्शिप करते थे, क्योंकि पुराने जमाने में अर्ली मैन जो था, बेसिकली बात है कि उसको जिससे बेनिफिट होता था वो उसकी रिस्पेक्ट करता था, उसको वर्शिप करता था, जिनसे उनको डर लगता था वो उनकी वर्शिप करता था। तो over the period of time nature worship बच्चों काफी कॉमन थी। लोगों के अपने भगवान थे, अपने गॉड्स एंड गॉडेसेस थे, जिनकी वो लोग वर्शिप करते थे, पूजा करते थे, है ना। As people were brought together through the growth of towns, trade empires, new, new ideas began to develop. जैसे जैसे समाज बढ़ता गया, जैसे जैसे बड़े बड़े एम्पायर्स बनते गए, बड़े बड़े किंगडम्स बनते गए, लोगों की सोच में भी चेंजेस आने स्टार्ट हुए, परिवर्तन आना स्टार्ट हुआ। The idea that all living things pass through countless cycles of birth and rebirth and performing good deeds and bad came to be widely accepted. कुल मिलाकर के बात यह है कि कर्मा, आपके कर्म, कहते हैं कि यार देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, बहुत बार ऐसा होता है कि आ, हम लोग क्या बात है कि हम लोग कई बार आपने सुना होगा, लोग समझाते हैं अपने को जो बड़े होते हैं, बेटा अच्छे काम करो, अच्छे कर्म करो, आपके कर्मों का फल मिलेगा। तो जब महाभारत की बात आपने सुनी होगी, महाभारत काफी फेमस है ना, महाभारत का जो प्रोग्राम आता है वो भी बहुत सारे बच्चों ने देखा होगा कभी ना कभी। तो महाभारत के अंदर श्री कृष्ण जो है, है ना, श्री कृष्ण वो बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, बड़ी अच्छी प्यारी प्यारी बातें बताते हैं, है ना। वो कहते हैं कि आप ये सोच करके मत किसी काम को करो कि उसका फल कैसा आएगा। यानी अगर मैं ये दिमाग में रख के चल रहा हूं कि यार मैं मेरा मेरे 98% आएंगे कि नहीं आएंगे, 100% आएंगे कि नहीं आएंगे, तो मैं उसी को सोचता रहूंगा, है ना। और कहीं ना कहीं वो सोच की वजह से मैं कभी भी अपने पूरे एफर्ट्स नहीं लगा पाऊंगा उस काम को करने में। तो श्री कृष्ण कहते हैं कि भैया कर्म करते जा, हे इंसान, फल की इच्छा मत कर। तो फल की जब आप इच्छा करने लगते हो, आप हमेशा डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो अपने मार्ग से। कर्म करिए, अगर आपके कर्म सार्थक हैं, अगर आपके कर्म बिल्कुल परफेक्ट है, तो आपको उसका एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपने मेहनत की है, आपने अच्छे से एग्जाम दिया है, आपके नंबर अच्छे आएंगे ही आएंगे। बट पहले डिसाइड कर लेना कि क्या नंबर अच्छे आएंगे और इसके चलते एफर्ट्स ना करना, तो बच्चे कैसे नंबर अच्छे आएंगे। एक नॉर्मल सा एग्जाम्पल है, है कि नहीं? तो इसी तरीके से ऐसा माना जाता था कि भैया सात जन्म होते हैं, यानी इंसान की डेथ होती है, वो जिंदा होता है, किसी और जन्म को लेता है। एंड आपको अगर लाइक इन सारे cycle of birth and rebirth से मुक्ति पानी है, मोक्ष की प्राप्ति करनी है, तो अच्छे काम करिए, अच्छे कर्म करिए। इस टाइप की आइडियोलॉजी लोगों में काफी कॉमनली स्प्रेड थी। नाउ.
Similarly, the idea that all human beings are not equal at birth gained ground during this period. और ये वो समय था जब लोगों ने ये मानना स्टार्ट कर दिया कि जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं वो इक्वल नहीं है, यानी कि उनमें भेदभाव है बर्थ के बेसिस पे, यानी जो ऊंचे कुल में पैदा हुआ है वो बहुत रिस्पेक्टेबल है, जो नीचे कुल में पैदा हुआ है वो रिस्पेक्टेबल नहीं है, राइट। तो इस तरीके के आइडियाज काफी ज्यादा बच्चों सरफेस कर रहे थे। मूविंग ऑन फर्दर, एक और पन्ना पलटते हैं हम लोग। Many people were uneasy with such ideas and they turned to the teachings of Buddha or Jains, in which it was possible to overcome the social differences. अब पॉइंट ये है कि जब जैनिज्म और बुद्धिज्म आए तो बुद्धिज्म और जैनिज्म ने दो अलग-अलग बातें की। जैसे जैनिज्म ने, जैनिज्म की अगर हम बात करें, जैनिज्म की अगर डॉक्ट्रिन पढ़ें तो वहां में गॉड का कॉन्सेप्ट बहुत डिफरेंट है। जैनिज्म मानता है कि जो इंसान एक sufficient amount of knowledge gain कर लेता है, डिजायर से ऊपर उठ जाता है, अपनी मोहमाया से ऊपर उठ जाता है, उठ जाता है, वो अपने आप में गॉड है, है ना। तो इस हिसाब से हर एक इंसान गॉड बन सकता है, हर एक इंसान भगवान बन सकता है, once the person starts controlling his और हर डिजायर्स। तो जैनिज्म का ये, ये कॉन्सेप्ट लोगों को बड़ा अपीलिंग लगा। Same case with the Buddhism. Buddhism कहता है कि भाई आपके कर्म आपको डिसाइड करेंगे, उसके लिए कोई यज्ञ हवन करने की जरूरत नहीं है। भगवान से प्रार्थना करने के लिए आप भगवान के लोगों की हेल्प करेंगे, वो भी बहुत अच्छी बात है। तो बुद्धिज्म और जैनिज्म ने कभी भी कास्ट डिस्टिंक्शंस को नहीं देखा कि आप ऊंचे कुल से आ रहे हैं कि आप नीचे कुल से आ रहे हैं। उन्होंने सबको परमिशन दी, सबको अलाउंस दिया, जिसका सबसे बड़ा रीजन है कि लोग जो थे जैनिज्म और बुद्धिज्म की तरफ काफी अट्रैक्ट होने लगे, right. Now so others felt attracted to the idea of supreme God who could deliver humans from such bondage if approached with devotion or bhakti. Now this idea is also given in Bhagavad Gita. तो अगर हम बात करें बच्चों तो मोक्ष, मोक्ष एक ऐसा स्टेज था जहां पे आपको ये रीबर्थ और डेथ की साइकिल से छुटकारा मिल जाएगा, आपको एक परमानेंट जगह अलॉट कर दी जाएगी कि भैया स्वर्ग मिल रहा है नर्क मिल रहा है, खराब काम करोगे तो नर्क मिलेगा, अच्छा काम करोगे तो स्वर्ग मिलेगा। डिपेंड्स अपॉन कि आपका स्वर्ग और आपका नर्क। लेकिन मजे की आपको बात पता है क्या है, अगर आप कभी भी, अ, लाइक माइथोलॉजिकल स्क्रिप्चर्स को पढ़ोगे, श्री कृष्ण वाली बहुत सारी ऐसी, अ, श्री कृष्ण की बहुत सारी ऐसी बातें हैं, मतलब जो क-, काफी लॉजिकल हैं, तो जब पढ़ते हो तो काफी सारी चीजें पता चलती हैं कि जब हम स्वर्ग या नर्क की बात करते हैं, स्वर्ग और नर्क क्या है। अगर आपके पास रहने के लिए एक ठीक-ठाक घर है, खाना आपको तीनों टाइम पर मिल जाता है, कपड़े आप पहन पाते हो, फेस्टिवल्स आप सेलिब्रेट कर लेते हो और अपने घर वालों के साथ प्यार से रहते हो, तो बेटा ये स्वर्ग यही है। अगर इनमें से कुछ भी आपको नहीं मिल रहा है या कुछ भी नहीं मिल रहा है तो बच्चे कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी बहुत अच्छी नहीं है। तो व्हाट इज स्वर्ग एंड व्हाट इज नर्क, इट्स वेरी सिंपल। आप किस तरीके से रहते हो, मतलब घर, अच्छा घर का मतलब ये नहीं कि बहुत बड़ा बंगला हो, बहुत बड़ा बंगला है तो एडिशनली बहुत अच्छी बात है, नहीं भी है एक नॉर्मल सा घर है जिसमें एक लविंग फैमिली है जो बिना लड़ाई बिना झगड़े के रहती है, तो बच्चे वही आपका स्वर्ग है, वही आपके लिए हेवन है। तो भाई इस टाइप के कॉन्सेप्ट्स बाद में फर्निश होना स्टार्ट हुआ, लेकिन पहले ये था कि लोगों को लगता था अच्छा मस्त हो भाई, अरे वो कहाँ गए भैया अपने विमल जी दिख रहे थे, विमल जी, अरे विमल जी कल ही स्वर्ग सिधार गए।
अच्छा विमल जी स्वर्ग से देख रहे हैं, कहाँ सिधारे हैं स्वर्ग, यहीं तो खड़े हैं बीच में, पहुंचे ही नहीं स्वर्ग, अभी रास्ता बहुत दूर है भाई, बेकार में पब्लिसिटी कर रहे हो स्वर्ग सिधार गए, है ना। <laughs> तो इस तरीके की चीजें हो सकती थी, but the point lies in the fact कि भाई ये सारे बिलीफ्स काफी कॉमन थे। शिवा, लॉर्ड शिव, लॉर्ड विष्णु, दुर्गा माता, ये मेजर डीटीज थे जिनको लोग वर्शिप करते थे, ठीक है। At the same time gods and goddesses worshipped in different areas came to be identified with Shiv, Vishnu और दुर्गा माता, ठीक है। तो पॉइंट इज कि तीन मेजर भगवान थे जो उस टाइम पे वर्शिप किए जाते थे, भगवान शिव, भगवान विष्णु और दुर्गा माता, जिनका काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस था। और अलग-अलग काफी सारे रीजनल गॉड्स जो थे जिनको रिलेट करके देखा जाता था भगवान शिव, भगवान विष्णु और दुर्गा माता से कि भाई इन्हीं के अवतार हैं, इन्हीं के इनकारनेशंस हैं, इनके डिफरेंट डिफरेंट रूप्स हैं। So in the process local myths and legends became a part of Puranic stories and methods of worship recommended in Puran were introduced to the local cult. So what happened? Basically पुराणों के अंदर जो किताबें हैं, जो लाइक हिंदुइज्म के अंदर जो आपके स्पिरिचुअल टेक्स्ट हैं, उसमें किस तरीके से भगवान की पूजा करनी चाहिए, है ना, वो सारी चीजें लिखी गई हैं और धीरे-धीरे जो लोकल लोग थे उन तक भी वो चीजें ट्रांसफर होने लगी। अब जैसे दीपावली होती है, है ना, तो उसमें भी पूजा होती है, उसको पूजा करने का एक क्राइटेरिया होता है कि ये भाई आपको प्रेयर्स करनी है, और हर एक धर्म के अंदर होता है बच्चों। हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं उस टाइम की जब like basically talking about Hinduism है, ऐसे ही हर एक धर्म में होता है। चाहे आप अगर आप, आप चले जाइए क्रिश्चियनिटी में, क्रिश्चियनिटी में भी संडे बड़ा होली माना जाता है। जैसे संडे वर्ल्ड में छुट्टी होती है मैक्सिमम जगहों पे, but Sunday in Christianity is very holy, मतलब बड़ा पवित्र माना जाता है, है ना। और ऐसे तरीके होते हैं वहाँ पे भी प्रेयर करने के, पूजा करने की, पहले ये स्टेप होगा, इसको ऐसे प्रे किया जाएगा, इस तरीके को ऐसे प्रे किया जाएगा। ऐसे आप सिखिज्म में जाइए, वहाँ पे बड़ी प्यारी सी गुरुवाणी होती है, है ना, गुरुद्वाराज होते हैं, वहाँ पे एक सर्टेन, आपका सर्टेन स्टेप बाय स्टेप चीज़ें होती हैं कि ऐसे करनी है, ऐसे करनी है, है ना। आप चाहे मुस्लिम्स के यहाँ बच्चों, आप चाहे लाइक आप चले जाइए मॉस्क के अंदर, मस्जिद के अंदर, तो वहाँ भी नमाज पढ़ने का एक सर्टेन तरीका है कि इस तरीके से नमाज आपको पढ़नी है, जिसको आप कहते हैं नमाज अदा करना, ठीक है। तो बच्चे अलग-अलग चीजें हैं और यही खूबसूरती अलग-अलग रिलीजन्स की, हमारे भारत की खूबसूरती इस बात में है कि हमारे पास सब कुछ है, है ना। तो बच्चे आगे बात करते हैं थोड़ा सा। इवेंचुअली जो पुराण्स थे, they laid down that it was possible for devotees to receive the grace of God regardless of their caste status. The idea of bhakti became so popular that even Buddhists and Jains adopted these beliefs. अब धीरे-धीरे जब पुराणों के थ्रू बताया जाने लगा कि भाई किसी भी कास्ट का इंसान भक्ति के थ्रू, भगवान की भक्ति के थ्रू अचीव कर सकता है, डिवोशन अचीव कर सकता है, है ना, और मोक्ष प्राप्त कर सकता है, तो बहुत सारे कास्ट के जो लोग थे, इवन बुद्धिज्म और जैनिज्म के भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इस साइड पे पूरी तरीके से जो है मुड़ने शुरू हो गए, right. Now moving on further, South India में एक नई तरीके का आपको भक्ति मूवमेंट देखने को मिलता है। अगर हम सेवेंथ टू नाइन्थ सेंचुरीज की बात करें, if you talk about seventh to ninth centuries, राइट। तो जो हमारा साउथ इंडिया है that saw the emergence of new religious movements. इसमें दो तरीके के आपको संत देखने को मिलेंगे। एक नयानार्स हैं, नयानार्स वो हैं जो भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त हैं, और अलवर्स वो हैं जो भगवान विष्णु को मानते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें तो नयानार्स की, तो भाई ये भगवान शिव को मानते हैं और अलवर्स जो है वो भगवान विष्णु को मानते हैं। हालांकि अगर हिंदू माइथोलॉजी की बात करें, हिंदू माइथोलॉजी से अगर हम बात करें तो तीन मेजर गॉड्स हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। तीनों को एक दूसरे का बच्चा रूप बताया जाता है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो one and the same thing, अगर आप रिस्पेक्ट पे कर रहे हैं भगवान शिव को तो आप इनडायरेक्टली पे कर रहे हैं भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा को, and same goes vice versa, right. तो यहाँ पे हालांकि दो सेगमेंट्स बन गए, तो नयानार्स जो थे वो शिव जी के बहुत बड़े भक्त थे और अलवर जो थे वो आपके विष्णु जी के बहुत बड़े भक्त थे, है ना। तो ऐसे हिंदू माइथोलॉजी में कहा जाता है कि Brahma the creator, Shiva the destroyer and Vishnu the preserver, है ना। तो इस तरीके से अलग अलग चीजें हम लोग कहीं ना कहीं ओन करते हैं। So that's how it goes. चलो थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे बच्चे इसके बारे में। Let's move further. So who came from all caste including those considered as untouchable. अब सबसे अच्छी बात क्या थी कि भाई ये जो नयानार्स और अलवर सेंट्स थे, ठीक है, ये हर एक कास्ट से आते थे, खासकर उस समाज से भी जो कि शूद्र समाज था या फिर अनटचेबल जिनको आप कहते थे, जिनको जनरली सोसाइटी से बाहर रखा जाता था, तो वहां के लोग भी भाई जो है नयानार्स और अलवर्स के अंदर काउंट होते थे। Like Pulaiyar and the Panaras, तो they belong from the untouchable caste. They were sharply critical of Buddhist and Jains and preached ardent love of Shiv और Vishnu as the path to salvation. Now, ये वो सेंट्स थे जो जनरली बुद्धिज्म और जैनिज्म को थोड़ा सा क्रिटिसाइज करते थे, और साथ ही साथ इनका मानना था कि अगर भगवान विष्णु और भगवान शिव की आप भक्ति में लीन हो जाते हैं तो आपको मोक्ष प्राप्त करने से कोई नहीं रोक सकता है ना। यानी कि आपकी जिंदगी के सारे टेंशन ओपी लेवल पे खत्म हो जाएंगे, आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, आप एकदम मस्त ये साइकिल ऑफ रीबर्थ और डेथ से फ्री हो जाओगे। Now they drew upon the ideals of love and heroism as found in Sangam literature. अब संगम लिटरेचर क्या है बच्चों? संगम लिटरेचर बेसिकली एक ऐसा एज है साउथ इंडिया का जहां पे बहुत सारा तमिल लैंग्वेज के अंदर बच्चों लिटरेचर कंपाइल किया गया था अलग अलग सब्जेक्ट्स के ऊपर। तो Sangam age is very very important one in history that was compose during early centuries. And इन्होंने क्या किया, उस संगम लिटरेचर को अपनी भक्ति के वैल्यूज के साथ ब्लेंड करके एकदम अच्छे तरीके से मिक्स करके लोगों को बताना शुरू किया। तो जब इंसान को आप सरल भाषा में कोई चीज समझाते हैं, राइट, इंसान को आप सरल भाषा में कोई चीज समझाते हैं तो उसको जल्दी समझ में आती है। ओके, चलो तो आगे बात करते हैं बच्चों, लेट्स मूव फर्दर। तो भाई मैं चला गया था वापस से मेरी स्पेसशिप पे, और वापस से स्पेसशिप पे मैं मैं वापस आ चुका हूं।
ठीक है, चलो तो दोबारा से स्पेसशिप से वापस आते हैं और आपके पास चलते हैं। Let's get started. तो भाई होता क्या है यहाँ पे, बहुत सिंपल सी बात है कि हमारे <clears throat> नयानास और जो अलवर्स हैं, राइट, सो बेसिकली अपने नयानार्स एंड अलवर्स, बहुत सिंपल सी बात है, दो तरीके से वो लोग बता रहे हैं बच्चों, दो तरीके से लोग बात कर रहे हैं कि बहुत सिंपल है कि अगर आपको भगवान के भक्ति का मोक्ष प्राप्त करना है तो आप क्या करिए, भगवान शिव की या फिर भगवान विष्णु की एकदम बढ़िया तरीके से, अच्छे तरीके से भक्ति करिए और कोई टेंशन नहीं है, आराम से आपको उसके थ्रू मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। नाउ मूविंग ऑन फर्दर, जो नयानार्स एंड अलवर्स थे, they went from place to place composing poems, poetry compose करते थे, पोएट्री कंपोज करते थे in the praise of gods, deities means gods, right. जिस भी जगह, जिस भी विलेजेस पे जाते थे वहां पे भाई बहुत सिंपल सी बात है, पोएट्री कंपोज करते थे, गाना वगैरह गाते थे, भजन सुनाते थे वहां के लोगों को, है ना, लोग भक्ति में एकदम लीन हो गए, भजन वजन सुना देते थे बढ़िया से। So when you talk about them, तो बिटवीन 9th and 12th centuries और बिटवीन 10th and 12th centuries दो चोला और पांड्या किंग्स थे बच्चे। साउथ के अंदर चोला, पांड्या, चेरा, ये मेजर जो है आपके किंगडम से। चेरास केरला में बहुत पॉपुलर थे, ठीक है, केरला पुत्र भी कहते हैं हम उनको। तो भाई जो चोलास और पांड्यास थे आपके, दे बिल्ट एलाबरेट टेम्पल्स, इन्होंने बहुत बड़े बड़े टेम्पल्स बनवाए। इनफैक्ट हमने पढ़ा भी था अभी राजा राजेश्वर टेम्पल के बारे में, राइट, रिमेंबर वो जो हमने टेम्पल्स वाला चैप्टर पढ़ा था बच्चा लोग। चलिए, and many of the shrines were visited by saints, poet, strengthening the links between bhakti tradition and temple worship. तो क्या होता था कि जिन्होंने जितने बड़े बड़े मंदिर बनवा रखे थे, इतने भव्य मंदिर बना रखे थे, इतने विशाल मंदिर बनवा रखे थे, उसमें बहुत सारे संत महात्मा आते थे, विजिट करते थे। तो एज अ रिजल्ट भक्ति के बीच में और ये जो संत बच्चे संतों का जो मूवमेंट है, भक्ति मूवमेंट है और मंदिर के अंदर जो वर्शिपिंग होती है, उसके बीच में एक स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग सा क्रिएट होना स्टार्ट हुआ। साथ ही साथ हागियोग्राफीज, हागियोग्राफीज क्या होती है बच्चों? That's a book describing life of a saint. Okay, so what is a hagiography? Hagiography is basically a book describing the life of a saint. एक संत महात्मा की जिंदगी को डिस्क्राइब करती है, उनके बारे में बताती हुई बुक जो होती है वो आपकी कहलाती है hagiography. So this was the time जब इनकी पोएम्स कंपाइल की गई, जब इनकी पोएम्स को कंपाइल करके बुक्स में लिखा गया, हागियोग्राफीज बनाई या फिर रिलीजियस बायोग्राफीज आप मान लीजिए अलवर्स और नयानस की, इनको भी कंपोज किया गया था। So today we use these text, ये जो टेक्स्ट ना बच्चे कहीं ना कहीं इनको as a source of history use करते हैं। तो जो भी इनके कामों के बारे में लिखा गया, ये जो भी हागियोग्राफीज लिखी गई, ये कहीं ना कहीं बताती हैं कि भाई इन्होंने कौन कौन से काम किए, क्या क्या इनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज थे, किस किस तरीके से इन्होंने प्रीच किया। तो ये सारी की सारी बच्चे एक तरीके से आप कह सकते हो कि हमारी हिस्टोरिकल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन बन चुकी है।
मूविंग ऑन फर्दर, शंकराचार्य बच्चों, शंकराचार्य जो थे, he was one of the most influential philosophers in India. Bharat के अंदर आदि शंकराचार्य, राइट, माने जाते हैं अपने फिलोसफी के लिए, अपने हिंदुइज्म के प्रोपोगेशन के लिए, प्रचार प्रसार के लिए। केरला के अंदर बच्चों इनका जन्म हुआ था एट्थ सेंचुरी में। तो he was born, Shankaracharya was born in eighth century in Kerala. So he was an advocate of Advaita philosophy, right. Advaita का मतलब है कि भाई एकता के साथ मिलजुल करके, एकजुट करके रह, रहना चाहिए भाई हमको। And supreme God which is the ultimate reality. तो इन्होंने दो चीजों पे फोकस किया था। ये क्वेश्चन अच्छा है, पूछ सकता है कि अद्वैता की फिलोसफी किसने दी है, तो वो दी आपके शंकराचार्य ने, ठीक है। ही वो ही गिव द अद्वैता फिलोसफी और अद्वैता प्रिंसिपल भी इसको कहते हैं। बेसिकली एक चीज पे फोकस करती है, दैट इज इंसान को मिलजुल करके रहना चाहिए, बढ़िया तरीके से रहना चाहिए। एंड सुप्रीम गॉड जो हमारे भगवान है ना, वो अल्टीमेट बच्चे डेस्टिनेशन है हर एक का, जिसमें जहां तक पहुंच करके आपको जीवन के हर एक टेंशन से एक तरीके से आपको मुक्ति मिल जाने वाली है, है ना। साथ ही साथ आप जितने भी वोज है अपने लाइफ के, वो सारे के सारे पीछे छोड़ दोगे, मोक्ष की राह आपके लिए काफी आसान हो जाएगी। He taught that Brahman, the only और ultimate reality, was formless without any attributes. तो इनका ये मानना था भाई कि जो ब्राह्मण है, जो भगवान का स्वरूप है, उसका कोई क्वालिटीज नहीं है, उसके कोई एट्रीब्यूट्स नहीं है, उसके कैरेक्टर की कोई डेफिनेशन नहीं है, है ना, फॉर्मलेस है, यानी उसका कोई आकार कोई रूप नहीं है। So that is what he advocated. He considered the world around us to be an illusion और maya and preached renunciation of the world and adoption of the path of knowledge to understand the true nature of Brahman and attain salvation. तो इनका क्या मानना था कि भैया ये दुनिया ऊट पटांगा, यानी क्या है बेटा ये सब आस के आसपास, ये दुनिया क्या है, ये दुनिया मोह माया है। अब ये बात तुम ये मत कह देना स्कूल में जाकर के मैम एग्जाम क्या है, सब मोह माया है। सर ने पढ़ाया था हमको अद्वैता फिलोसफी के बारे में, जिसमें शंकराचार्य कहते हैं कि एक सच्चा ब्राह्मण बनने के लिए, एक सच्चा भगवान का भक्त बनने के लिए बहुत जरूरी है कि संसार की मोह माया को त्याग दो। संसार की मोह माया को आप त्याग दोगे, जीवन में सुख आ जाएगा, आपको ज्ञान की प्राप्ति होगी। एंड यही एक नेचर है एक ब्राह्मण का, एक भगवान के भक्त का, एक ऐसे इंसान का जो भगवान को रियल फॉर्म में जानता है, एक सुप्रीम गॉड का, राइट। तो आप बिल्कुल ऐसा मत कर देना जाके स्कूल में बोल दो कि मैम सर ने बोला है कि भैया ये एग्जाम जो है वो मोह माया है, त्याग दिया हमने एग्जाम को। बेटा अगर ऐसा करोगे ना तो तुम्हें इतना खतरनाक पनिशमेंट मिलने वाला है स्कूल से भी और घर में भी, क्योंकि घर में जब मम्मी की फ्लाइंग स्लीपर आएगी ना तो जो मोक्ष की प्राप्ति होगी वो नेक्स्ट लेवल होगी, ठीक है। तो ऐसे मोक्ष की प्राप्ति से बचें, सावधान रहें, सतर्क रहें, ठीक है। चलिए हम फिलहाल आगे बात करते हैं।
नाउ जो रामानुजन थे बच्चे, he was born in Tamil Nadu in 11th century, ठीक है, इनका बर्थ हुआ था 11वीं शताब्दी के अंदर तमिलनाडु में। Now he was deeply influenced by Alvars, तो ये अलवर से काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस थे। According to him the best means of attaining salvation was through intense devotion to Vishnu. तो Vishnu in his grace helps the devotee to attain the bliss of union with him. कुल मिला के बात बहुत सिंपल है भाई कि इनका मानना था, रामानुजा का मानना था कि अगर आपको जीवन में मोक्ष की प्राप्ति करनी है, आपको जिंदगी के दुख तकलीफों से दूर होना है, विष्णु जी की ओपी लेवल वाली भक्ति कीजिए, विष्णु जी प्रसन्न होंगे, प्रसन्न होकर के वो आपको मोक्ष की प्राप्ति करेंगे, आपको अपने साथ ले जाएंगे, आपकी आत्मा हमेशा के लिए मुक्त हो जाएगी। And that is the ultimate achievement, right. Now he propounded the doctrine of Vishishtadvaita, right. इन्होंने कौन सी डॉक्ट्रिन दी है, कौन सी फिलोसफी दी है? विशिष्ट अद्वैता। शंकराचार्य ने कौन सी फिलोसफी दी है? अद्वैता। और आपके भाई हमारे रामानुजा ने कौन सी भाई अपनी दी है फिलोसफी? दैट इज विश्व अद्वैता, या this qualified oneness in that soul even when united with supreme God remained extinct. तो वही वही सिंपल इनका मानना था। विशिष्ट का मतलब होता है something that is very special. तो ये कहता है कि जब इंसान का मिलन परमात्मा का, जब आत्मा का मिलन परमात्मा से हो जाता है, जब एक इंसान को मुक्ति मिल जाती है, लेकिन फिर भी उसकी जो यूनिकनेस है, जो उसकी डिस्टिंक्ट क्वालिटी है, वो मेंटेन रहती है। तो इन्होंने दिया है विशिष्ट अद्वैता की फिलॉसफी और हमारे जो शंकराचार्य हैं उन्होंने दी है अद्वैता की फिलॉसफी, ठीक है। चलें आगे बात करते हैं। Ramanuja's doctrine greatly inspired the new strand of bhakti which developed in northern India. तो भाई नॉर्दर्न इंडिया के अंदर जो भक्ति मूवमेंट था वो रामानुजा से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड था। अब आपके लिए एक सवाल है, अगला पन्ना पलटने से पहले आपके लिए एक बड़ा वाला मस्त वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है भाई कि मुझे ये बताओ जल्दी से कि भाई जो विशिष्ट अद्वैता की फिलॉसफी है वो किसने दी है। आपके पास पूरा एक मिनट का समय है और एक मिनट में आपको मुझे बताना है कि विशिष्ट अद्वैता का फिलॉसफी किसने दिया है। Your time starts right now. जल्दी जल्दी बताओ भैया लोग, फटाफट से बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट से बताओ। ओके नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अमेजिंग, क्या बात है, क्या बात है, super cool, super cool, nice. तो करेक्ट आंसर इज रामानुजा। तो भाई विशिष्ट अद्वैता की फिलॉसफी दी है आपके रामानुजा ने और अद्वैता दी है शंकराचार्य ने। Very nice. अब आता है भाई बासवना का वीर शैविज्म। अब बासवना का वीर शैविज्म क्या था? हमने स्टार्टिंग में देखा बच्चों कि तमिल भक्ति मूवमेंट, जो तमिलनाडु में अलग-अलग भक्ति सेंट्स आए थे, उनके बीच में और टेम्पल में जो वर्शिप की जाती है, पूजा अर्चना की जाती है, प्रार्थना करते हैं मंदिरों में जाके, उनके बीच एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन था, राइट।
Now this in turn led to reaction that is very well presented in Veer Shaiva Shiv movement that was initiated by Basavana and his companions like Allama Prabhu and Akkama Devi. तो भाई वहां पे एक नए संत आते हैं जिनका नाम है बासवना। तो बासवना ने क्या किया, जो तमिल भक्ति और टेम्पल वर्शिप का रिलेशन था उसके रिस्पॉन्स में एक मूवमेंट स्टार्ट किया अपने दो साथियों के साथ जिनका नाम था अल्लमा प्रभु और Akkama Devi. This movement began in Karnataka. ये मूवमेंट की शुरुआत हुई थी कर्नाटका में in mid twelfth century. In mid twelfth century जो वीर शैव हैं, they argued strongly for the equality of human beings against Brahmanical ideas about caste and treatment of women. तो बहुत सिंपल सी बात है, जब हम बात करते हैं बाकी भक्ति मूवमेंट्स की जो अभी तक हमने अभी तक देखा, तो उसमें भगवान को हम पूजने की बात कर रहे हैं, प्रॉपर टेम्पल में भक्ति की बात कर रहे हैं, टेम्पल में जा करके पूजा अर्चना की बात कर रहे हैं। फिलहाल जो बासवन्ना का वीर शैविज्म था वो ये कहता है कि हर एक इंसान इक्वल है। वो इस बात को नहीं मानते कि आप अलग अलग कास्ट में डिवाइडेड हैं, ह्यूमन बींग्स अलग अलग कास्ट है, किसी की ऊंची कास्ट है, किसी की नीची कास्ट है, इन सब चीजों में बिल्कुल भी भरोसा नहीं रखते। वो इस बात में मानते हैं कि हर एक इंसान इक्वली क्रिएटेड है, every human being is equal. साथ ही साथ जो रिस्पेक्ट फॉर विमेन है वो कहीं ना कहीं बासवन्ना के वीर शैविज्म में ज्यादा है। तो जितने भी आइडल वर्शिप हैं, यानी मूर्तियों को पूजना, जितना भी रिचुअल्स हैं, ठीक है, जितना भी यज्ञ हवन वगैरह करते हैं, उन सबके अगेंस्ट थे, तो उनके सबके फेवर में बिल्कुल भी नहीं थे। तो that is very special about Basavanna's Veer Shaivism. और कहां स्टार्ट हुआ बच्चे? ये स्टार्ट हुआ है आपका कर्नाटका में in mid twelfth century AD, यानी 1150s के समवेयर अराउंड। एक रफ रफ डेट आप निकाल सकते हो। ओके, चले बात करते हैं बच्चे एक बार महाराष्ट्र के संतों की। तो महाराष्ट्र के संत भी अपने आप में काफी फेमस हैं, जैसे दादू दयाल हो गए आपके, तुकाराम हो गए, तो ये काफी फेमस फेमस संत हैं बच्चे। थर्टींथ से सेवनटीन्थ सेंचुरी एडी की अगर हम बात करेंगे, थर्टींथ से सेवनटीन्थ सेंचुरी एडी की अगर हम बात करेंगे, Maharashtra saw great number of saint poets, ऐसे कवि जिन्होंने काफी सारा भक्ति का मार्ग बताया है, जिनके सॉन्ग सिंपल मराठी लैंग्वेज में है and they continue to inspire people even today, right. चलिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट इनमें से थे ज्ञानेश्वर हो गए, नामदेव हो गए, एकनाथ हो गए, तुकाराम हो गए, साथ ही साथ कुछ विमेन सेंट्स भी थी जैसे सक्कूबाई हैं and the family of Chokhamela, जो कि बिलोंग करते थे अनटचेबल महार कैटेगरी से। महार कास्ट एक ऐसी कास्ट थी जिसको माना जाता था अनटचेबल, शूद्र में आते थे, राइट, यानी कि ऐसे लोग थे जिनको समाज हमेशा आउटकास्टेड रखता था, ठीक है, मानता नहीं था कि समाज का हिस्सा है, कोई भी बेनिफिट सोसाइटी के इनको नहीं मिलते थे। So they were called as untouchable caste. Now Mahar जाति से आने वाले बहुत सारे ऐसे संत हैं। This regional tradition of bhakti focused on Vitthal. Vitthal जो है भगवान विष्णु का ही एक अवतार माने जाते हैं विट्ठल स्वामी। तो विट्ठल स्वामी के रिस्पेक्ट में काफी सारी इन्होंने भक्ति मूवमेंट्स किए हुए हैं बच्चे, जो महाराष्ट्रियन सेंट्स हैं। बहुत सारे ऐसे सॉन्ग्स हैं, कॉम्पोजिशंस हैं जो उन्होंने विट्ठल स्वामी के रिस्पेक्ट में लिखे हुए हैं।
खासकर बच्चे अगर हम बात करें तो a temple in Pandharpur as well as on the notion of personal God residing in the hearts of people. तो इनके दो मेजर पर्सपेक्टिव्स हैं। पहला पर्सपेक्टिव ये है कि भगवान विट्ठल स्वामी यानी कि भगवान विष्णु के ही एक इनकारनेशन माने जाते हैं, उनके प्रति इनका रिस्पेक्ट और भक्ति भावना बहुत ज्यादा है। और दूसरी चीज ये इस बात पे भी भरोसा रखते हैं कि भाई लोगों के दिल में भी बसते हैं भगवान, कि भगत के मन में है भगवान, है ना। तो इनका ये भी मानना है कि भक्त के मन में भगवान है। अब कबीरदास जी का एक बड़ा अच्छा दोहा है यहाँ पे कि मोको कहा ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में। कबीरदास जी का बहुत सुंदर दोहा है यहाँ पे, सुनिएगा एक बार कि मोको कहा ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, ना मैं मंदिर ना मैं मस्जिद ना काबा कैलाश में। कि हे बंदे, हे इंसान, तुम मुझे कहां ढूंढते हो, मैं तुम्हारे मन के अंदर, तुम्हारे चित्त, तुम्हारे दिल में बैठा हूं। सब व्यर्थ है तुम्हारा, चाहे मंदिर जाओ, चाहे मस्जिद जाओ, चाहे काबा जाओ, चाहे कैलाश जाओ। ये कबीरदास जी कहते हैं कि पहले अपने मन के अंदर तो ढूंढ लो। तीर्थ स्थल पहुंच जाते हो भगवान को ढूंढने, क्या अपने मन के अंदर भगवान को ढूंढा? क्या भगवान के बनाए हुए लोगों की तुमने मदद की, क्या तुमने सहायता की? और फिर कहते हो भगवान हमें बुलाते नहीं, और फिर कहते हो कि भगवान हमारी बात नहीं सुनते। तो बेटा कैसे सुनेंगे बात जब उनके बनाए हुए चीजों को आप फॉलो ही नहीं कर रहे। तो बड़ा खूबसूरत सा दोहा है भाई कबीरदास जी के, बहुत सारे प्यारे प्यारे शब्द और साखियां हैं, कभी पढ़िएगा बच्चों तो मजा बड़ा आएगा, है ना। हो सकता है आपकी हिंदी ग्रामर बुक में होंगी भी कबीर की शब्द और साखियां। The saint poets, they rejected all forms of rituals, outward display of pity and social differences based on birth. तो ये किसी चीज में नहीं मानते थे, ठीक है। इनका कहना था कि कोई सोशल डिफरेंस नहीं है बर्थ के बेसिस पे। जो फालतू के इतने बड़े बड़े आप रिचुअल्स करते होते, बड़े बड़े हवन यज्ञ करके बोलते हो कि भगवान प्रसन्न होंगे, उसकी कोई जरूरत नहीं है। सिंपल तरीके से भी भगवान प्रसन्न हो सकते हैं, right. In fact they even rejected the idea of renunciation and preferred to live with the families, earning their livelihood like any other person while humbly serving the fellow human beings. तो इनका कॉन्सेप्ट बड़ा बहुत बढ़िया है बच्चे। इनका मानना है कि भगवान की खोज में दुनिया को, संसार को त्यागने का कोई मतलब नहीं है। जैसे बहुत सारे बाकी भक्ति सेंट्स ने कहा भगवान की अगर खोज करनी है तो संसार की मोह माया त्याग दो। इन्होंने कहा कोई बात नहीं, संसार की मोह माया मत त्यागो, अपनी फैमिलीज के साथ रहो, फैमिली को छोड़ के कहीं जंगलों में मत भटको तपस्या करने, कोई जरूरत नहीं है इसकी। अगर आप फैमिली के साथ रख के नॉर्मल जैसे बाकी लोग काम करते हैं वैसे काम करके और भगवान के बनाए हुए लोगों की, इंसानों की अगर आप मदद करते हो, सेवा करते हो, तो बेटा तब भी आप मोक्ष के लिए ही काम कर रहे हो। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइट। एक न्यू ह्यूमनिस्ट आइडिया इमर्ज करने लगा। दे इंसिस्टेड दैट कि भक्ति जो है that lies in sharing the pain of others, ठीक है, share the pain of others.
तो भक्ति लाई करती है दूसरों के पेन को शेयर करने में। एक फेमस गुजराती सेंट थे नरसी मेहता, उन्होंने कहा कि they are Vaishnavas who understand the pain of others. भाई विष्णु जी के सच्चे भक्त वही हैं, वैष्णव वही कहलाएंगे जो कि किसी और का दुख दर्द समझ सके, है ना। तो यही इंसान की इस खासियत है। बहुत सारे ऐसे रिलीजियस ग्रुप्स थे बच्चे जो इस पीरियड में है, क्या कहते हैं, ओरिजिनेट करते हैं। They criticise ritual and conventional religious practices, right. इनका बहुत सिंपल सा मानना था, जैसे कई सारे अलग अलग ग्रुप्स हुए हैं, नागपंथी, सिद्धा, योगी। तो <clears throat> इन्होंने क्या किया है, जो बेसिक रिचुअल्स इतने जमानों से चले आ रहे थे, जबरदस्ती के संस्कार चले आ रहे थे, इन सब चीजों को रिजेक्ट किया, इन सब चीजों को बोला है कि किसी काम के नहीं है। आप सिंपल लॉजिकल बातें करिए, आप सिंपल लोगों की सेवा करिए, आराम से अपने नॉर्मल कर्म को करते हुए, नॉर्मल अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाते हुए भी अगर आप लोगों की सेवा करोगे तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी, right. So among them were Nathpanthi, Siddhacharyas and yogis. They advocated the renunciation of the world. Now, बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने फिर भी उसी चीज पे स्ट्रेस किया कि नहीं भाई, अगर आप संसार की मोह माया त्यागोगे तभी जो है कुछ काम बन पाएगा। और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने कहा कि संसार की मोह माया त्यागने की जरूरत नहीं है, जैसे मैक्सिमम आपके मराठी सेंट्स, आप घर के साथ रहकर भी काम करोगे तो भी चलेगा। तो अलग अलग आइडियोलॉजीज हैं, right, very very simple. Like for example अगर हम बात करते हैं नाथपंथी, सिद्धाचार्य और योगीज की, तो इनका मानना था कि मोक्ष प्राप्त करने का जो पाथ है वो मेडिटेशन में है, राइट, मेडिटेशन में है। और अपने अंदर एक सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन में अपने आप की खामियों को जानिए, अपने आप की नेगेटिविटीज को जानिए। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कहीं ना कहीं जब आप बात करते हैं मोक्ष प्राप्ति की, सैल्वेशन की। To achieve this they advocated intense training of the mind and body through practices like yoga, breathing exercises, meditation. वो कहते थे कि अगर अपने माइंड को कंट्रोल करना है, स्वामी पता है किसको कहते हैं, स्वामी का लिटरल मीनिंग क्या है, जिसको अपने मस्तिष्क पे कंट्रोल हो, अपने आप पे कंट्रोल हो, क्या करने जा रहे हो क्या नहीं करने जा रहे हो आप डिसाइड करके कर पाओ। कहीं कभी हम लोग इंपल्सिव हो जाते हैं, बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं, कुछ भी कह देते हैं। तो अगर आपके दिमाग पे आपका कंट्रोल है ना, आप स्वामी हो या अपने आप में आप स्वामी हो। इनका कहने का मतलब बहुत सिंपल है बच्चों, ये क्या कहना चाहते हैं कि अगर आपको सिंपल सी बात है मोक्ष की प्राप्ति करनी है, आप उसके लिए अपने आप को तैयार करिए, मेडिटेशन करिए, है ना, एक्सरसाइज करिए, योगा करिए, अपने आप का कंसंट्रेशन पावर बढ़ाइए। वो अपने आप में बहुत सिंपल, बहुत ईजी है। Now these groups became very popular among low caste. The criticism of conventional religion created the ground for devotional religion to become popular in northern India. तो इन्होंने एक अच्छी चीज ये कि नाथपंथी, सिद्धाचार्य और योगीज ने इनका भक्ति को प्राप्त करने का, मोक्ष प्राप्ति का तरीका बहुत अलग था। ये बिलीव करते थे मेडिटेशन के अंदर, योगासनों के अंदर कि योगास करिए, कंसंट्रेशन करिए, अपने माइंड को स्टेबल करिए। एंड कहीं ना कहीं जो लोअर कास्ट थे बच्चों, उनके बीच में काफी ज्यादा पॉपुलर थे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गए, क्योंकि इन्होंने जो इतने जमानों से चली हुई फालतू की रीतियां चली आ रही ना, उनका अपोजिशन किया था। एक बहुत सिंपल मार्ग, एक बहुत सिंपल वे बताया था लोगों को मोक्ष प्राप्ति का।
Now let's talk about Islam and Sufism. भाई इस्लाम यानी कि आपका बहुत सिंपल सी बात है, वो धर्म जिसके फॉलोअर्स मुस्लिम कहलाते हैं। इनमें भी एक सेक्ट था सूफिज्म का, सूफी संत, है ना। सूफियों की कवालियां आपने सुनी होंगी। भाई सूफी संत क्या थे, बिलीव करते थे भगवान में, भगवान को अलग ही तरीके से प्लीज करते थे वो, है ना, अपने अपनी बातों को, दुनिया की अच्छी अच्छी चीज़ों को अपनी कवालियों में, अपना मतलब गानों में जो है एक तरीके से पिरो करके एक बढ़िया तरीके से सजा करके सुनाते थे, भगवान की वर्शिप करते थे। मिस्टिक्स सूफी फकीर भी कहलाते हैं कई बार। तो these saints had very much common with Sufi, so much that it is believed कि many adopted ideas of each other. ऐसा माना जाता है कि बहुत सारे ऐसे भक्ति सेंट्स हैं जिनका काफी ज्यादा वाइब मैच करता है सूफीज के साथ, है ना। बहुत सारी ऐसी सूफिज्म की चीजें हैं जो इन्होंने अडॉप्ट की हुई हैं, right. So that is very very important. They rejected outward religiosity and emphasized love and devotion to God through fellow human beings. तो सूफियों का भी बड़ा सिंपल सा लॉजिक था कि भगवान के बनाए हुए लोगों की, भगवान के बनाए हुए इंडिविजुअल्स की आप सेवा करिए, उनसे प्यार करिए, उनसे अच्छे से रहिए उनके साथ। वही एक बढ़िया सा मार्ग है भगवान की भक्ति करने का, गॉड को प्रेज करने का, गॉड को प्लीज करने का। इस्लाम प्रोपगेटेड स्ट्रिक्ट मोनोथिज्म और सबमिशन टू वन गॉड। इस्लाम के हिसाब से बहुत कॉमन है कि भगवान सिर्फ एक ही है, एक ही भगवान में विश्वास रखते हैं, जिसका कोई रूप नहीं है, जिसका कोई रंग नहीं है, जिसका कोई आकार नहीं है। और ये आइडिया बहुत सारे लोगों को बड़ा अपीलिंग लगा, बड़ा अट्रैक्टिव लगा। तो बहुत सारे ऐसे लोग थे भारत के अंदर जो कि इस्लाम में कन्वर्ट हुए थे, right. That is also a point. It also rejected idol worship and simplified the rituals of worship into collective prayers. ठीक है, जिसको आप कहते हैं नमाज अदा करना, एक साथ नमाज पढ़ना। तो उन्होंने कहा इंस्टेड अलग अलग पढ़ाई करके, अलग अलग लाइक भक्ति मूवमेंट्स करके, इतने सारे यज्ञ हवन करके, इससे बेहतर है कि आप सब जमा होकर के एक साथ जो है भगवान को प्लीज करिए, भगवान के को प्रेयर अदा करिए, भगवान को प्रेयर करिए। तो ये आइडिया जो था लोगों को काफी ज्यादा स्ट्राइक किया। एट द सेम टाइम जो मुस्लिम स्कॉलर्स थे, developed a holy law called Shariat. तो इन्होंने एक कानून बनाया, जो मुस्लिम स्कॉलर्स थे, जो मुस्लिम ऐसे मुस्लिम लोग जो कि इस्लाम के रिलीजन के बारे में पढ़ाई कर रहे थे, इस्लाम धर्म को स्टडी कर रहे थे, तो उन्होंने जो है ना एक कानून बनाया, उन्होंने लॉ बुक बनाई जिसको आप शरीयत लॉ कहते हैं। और आज भी बहुत सारी चीजें बच्चों इस्लाम के अंदर शरीयत के अकॉर्डिंग डिसाइड होती हैं, राइट। तो जो सूफीज थे उन्होंने कई बार इन इलेबरेट रिचुअल्स को जो है रिजेक्ट किया है। Codes of behaviour demanded by Muslim religious scholars, इनको भी रिजेक्ट किया। सूफी इन सबसे अलग थे, ठीक है। अब इस्लाम के अंदर भी कहते हैं ना, कुछ लोग हमेशा हर जगह रिजिडिटी लाने का ट्राई करते हैं। तो इस्लाम के अंदर भी कुछ स्कॉलर्स थे, उन्होंने शरीयत कोड बना दिया, शरीयत लॉ बना दिया। हालांकि जो सूफी संत थे वो उन सारी चीजों को रिजेक्ट करते थे। उनका मानना था कि ये कोड ऑफ लॉज की जरूरत नहीं है अगर आप भगवान को मानना चाहते हो। तो वही वाली बात हो गई कि जिससे पीछा छुड़ाया वही मेरे सामने आया, यानी लोग रिचुअल्स को छोड़ करके आ रहे हैं और आपने फिर से एक कोड बुक बना दी, एक लॉ बना दिया, तो भाई लोग क्यों एक्सेप्ट करेंगे। तो Sufism that's why was very very popular among common people, क्योंकि आम बातें बताता था, नॉर्मल लोगों की जिंदगी के बारे में बात करता था। नाउ जिस प्रकार एक सिंगल लड़का जिस प्रकार एक सिंगल लड़का मिंगल होने के लिए किसी इंसान को ढूंढता है, है ना, same applies for the girls also. जीवन का सत्य है, सिंगल लड़के से मेरा मतलब है कोई भी हो सकता है, कॉलेज पास आउट लड़का हो सकता है, ठीक है। मैं स्कूल की बात नहीं कर रहा हूँ, स्कूल में मत ढूंढने शुरू कर देना बेटा, स्कूल में वो ढूंढना शुरू कर दिया ना तो फिर नंबर नहीं ढूंढ पाओगे पेपर में, तो ये मत करना, है ना भाई। School is not the place for this. पता चला तुम इतने ज्यादा इंस्पायर हो गए सूफिज्म से, तुम अलग ही मतलब मजनू बने घूम रहे हो पूरे स्कूल में, तो ये काम नहीं करना है, ठीक है। School life is very important, enjoy it, have fun in it, but at the same time be very focused, because ये जो आपके आगे आने वाले चार पांच साल हैं बच्चे बहुत क्रूशियल होते हैं स्कूल लाइफ के, ठीक है। स्कूल लाइफ के बाद जब अच्छे से बढ़िया जॉब शॉप लग जाए आपकी मस्त, उसके बाद ढूंढो भाई, है ना, मतलब रोमियो जूलियट जितना ढूंढना है सब ढूंढो, कोई दिक्कत नहीं है, मस्त ढूंढो, गेट मैरिड, आपका मन करे तो, again it's your, again it's your choice, ठीक है, but there certain time for everything. तो इस तरीके से ये सूफिज्म में एक ऐसा ही कॉन्सेप्ट है कि जिस तरीके से एक लवर, एक लवर अपने दूसरे बिलवेड को ढूंढता है, वैसे ही एक सूफी अपने भगवान को ढूंढता है। तो इस तरीके से इन्होंने रिलेट किया है, है ना। वो इसलिए रिलेट किया है क्योंकि दोनों में एक अलग किस्म का पागलपन है, दोनों को एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट करना बहुत जरूरी है, दोनों एक दूसरे को ढूंढते रहते हैं। तो वैसे ही एक सूफी संत भगवान को ढूंढता रहता है। So a fireside gathering of ascetics with disregard for the world, like the saint poet, जो सूफीज थे उन्होंने बहुत सारे पोएम्स को लाइक कंपोज किया है और एक काफी रिच लिटरेचर जो है बच्चे छोड़ के गए हैं पीछे, and that is also a good source of history. So among the great Sufi of Central Asia were Ghazali, Rumi and Sadi. तो सेंट्रल एशिया के अंदर हम बात करेंगे जो फेमस सूफी सेंट्स हुए हैं वो कौन कौन से हुए हैं, गजाली हुए हैं, रूमी हुए हैं, सादी हुए हैं, जिन्होंने काफी खूबसूरत खूबसूरत बातें जो है वर्ल्ड को बताई हैं कहीं ना कहीं, right. So like the Nathpanthi Siddhas and yogis, Sufi भी इस बात को मानते थे कि अपने दिल को आपने ट्रेन करना है, दुनिया को एक अलग नजरिए से देखना है, हर एक को रिस्पेक्ट से देखना है, प्यार से देखना है, right. So they developed elaborate methods of training using zikr, chanting of a name, contemplation, sama that is called singing, raqs जिसको आप डांस करना कहते हैं, discussion of parables, breath control, so different kinds of practices. तो इनका मानना बिल्कुल जैसे नाथपंथी मानते थे, सिद्धार्थ मानते थे कि अपने माइंड और बॉडी को कंट्रोल करिए, वैसे ये भी मानते थे कि यार अपने माइंड और बॉडी को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके लिए अलग अलग प्रैक्टिसेस ये लोग करते थे, कई बार गाते थे, कई बार मेडिटेट करते थे, कई बार होली चैंट्स, होली जो मंत्रास होते हैं उसको बोलते थे, राइट, ब्रीथ कंट्रोल की प्रैक्टिस करते थे। और इनका जो टीचर होता था, जो जनरली इनका मास्टर ट्रेनर होता था, वो कहलाता था पीर, ठीक है। जो इनका टीचर होता था, जो गुरु होता था बेटा, वो कहलाता था पीर, right. Now therefore emerge silsilas. Silsilas क्या है बच्चों? एक तरीके से ग्रुप है सूफी टीचिंग्स का, किस तरीके से चीजें आगे प्रोपोगेट करनी है, क्या क्या चीजें जाननी है, ये सारे के सारे बच्चे सिलसिला कहलाते हैं या फिर ऑर्डर्स कहलाते हैं।
So they followed a slightly different method of instruction and ritual. तो अलग-अलग ऑर्डर्स हैं, अलग-अलग रिचुअल्स, किस तरीके से सूफिज्म को प्रैक्टिस करना है उसके अलग-अलग तरीके लोगों ने बताए हैं, और यही जो तरीके हैं कहलाते हैं सिलसिला या फिर ऑर्डर। जैसे चिश्ती ऑर्डर है, है ना, तो चिश्ती ऑर्डर के एक ट्रेनर है, उन्होंने इस तरीके से करना बताया कि किस तरीके से भगवान की भक्ति करनी है। फिर सुहरवाड़ी ऑर्डर है, सुहरवाड़ी जो है उन्होंने बताया कि किस तरीके से भाई भगवान की भक्ति करनी है। तो अलग-अलग, अलग-अलग टेक्निक से, जैसे आप मैथ्स को पढ़ने के लिए, मैथमेटिक्स पढ़ने के लिए आप अलग-अलग बुकें यूज करते हो, R D Sharma, R S Agarwal, बहुत सारी बुकें आती हैं, संजीव वर्मा, तो बहुत सारी बुकों का आप यूज करते हो, बट सब्जेक्ट सेम है। तो ऐसे ही यहाँ पे भगवान को फॉलो करने के, भगवान को भक्ति करने के अलग-अलग तरीके लोगों ने बताए हैं सूफिज्म के अंदर, और वही कहलाते हैं आपके सिलसिला या फिर orders. Now a large number of Sufis from Central Asia they settled in Hindustan in 11th century. तो सेंट्रल एशिया के बहुत सारे सूफीज थे जो कि भारत के अंदर आके बस गए बच्चों। And this process was strengthened by chapter 3 बाद पढ़ेंगे with the establishment of Delhi Sultanate. तो भाई जब दिल्ली सल्तनत आया तो उसने क्या किया, बहुत सिंपल सी बात है, सूफीज को काफी प्रमोट किया। दिल्ली सल्तनत में सारे मुस्लिम रूलर्स थे, तो उन्होंने बच्चे कहीं ना कहीं इस्लाम का काफी प्रोपगेशन किया, राइट। तो जो चिश्ती सिलसिला था या चिश्ती ऑर्डर था, that was the most influential one. It had a long line of teachers. कौन कौन से थे इसमें? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ऑफ अजमेर, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ऑफ दिल्ली, जिनके रिस्पेक्ट में कुतुब मीनार बनवानी स्टार्ट की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है भाई, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे ही कुतुब मीनार है। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम पे, नहीं बेटा, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो सूफी संत थे, इनके रिस्पेक्ट में कुतुब मीनार बनवानी स्टार्ट की थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बाबा फरीद पंजाब के हो गए, निजामुद्दीन औलिया हो गए, इनकी दरगाह है दिल्ली के अंदर, काफी फेमस है निजामुद्दीन औलिया की, ठीक है। बंदा नवाज हो, गेसु दराज हो गए गुलबर्ग के, ठीक है। तो बच्चे अलग अलग सूफी सेंट्स हैं जो कि काफी पॉपुलर हैं, काफी फेमस हैं, राइट। एंड सबसे फेमस सिलसिला, सबसे फेमस ऑर्डर जो था वो आपका क्या था भाई? चिश्ती ऑर्डर, राइट। नाउ ये जो सूफी मास्टर्स थे ये अपनी असेंबलीज करते थे, ग्रुप्स बना करके ये लोग डिस्कशंस करते थे खानखा के अंदर, यानी जो जगह है जहां पे लोग डिस्कशंस करते थे उनको खानखास कहते हैं हम लोग। Now devotees of all descriptions including members of royalty and nobility and ordinary people came to these khanqahs. तो जितने भी राजा वगैरह थे, सुल्तान वगैरह थे, बादशाह वगैरह थे, वो सारे इन खानखास में आते थे डिस्कशन करने के लिए, जानने के लिए, भगवान के बारे में समझने के लिए, along with the common people, right. Now they discuss spiritual matters, sought the blessings of the saints in solving their worldly problems और simply attended the music and dance sessions. तो यहाँ पे भगवान की भक्ति में एकदम भजन वगैरह हुआ करते थे, डांस वगैरह चलता था, म्यूजिक चलता था। तो लोग आते थे अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर के संतों की ब्लेसिंग्स लेने, डिस्कशंस लेने, सलाह लेने। तो ये सारी की सारी चीजें बच्चे इन खानखास में बहुत कॉमन थी। नाउ.
Often people gave credit to Sufi masters with a miraculous power that could relieve others of illness and troubles. The tomb or dargah of a Sufi saint became a place of pilgrimage, right? अब क्या है कि बहुत सारे लोग ऐसे मानते थे कि ये जो सूफी संत हैं इनमें कुछ मैजिकल पावर से, सुपरनैचुरल पावर से लोगों की बीमारियां दूर करने की, लोगों की दिक्कतें दूर करने की, प्रॉब्लम्स दूर करने की। तो जब ऐसे सूफी संत की डेथ हुई तो उनकी जो टूम्ब थी, जो उनकी कब्र है जहां पे उनको दफनाया गया है ना, जहां पे उनको बेरी किया गया, उसको हम कई बार मजार भी कहते हैं। तो ऐसी प्लेसेस जो है ना पिलग्रिमेज की काफी ज्यादा प्लेसेस बन गई। जैसे अजमेर को दरगाह शरीफ कहा जाता है, अजमेर में दरगाह शरीफ है, अजमेर में जो मज़ार बनी हुई है वो काफी पॉपुलर है, बहुत सारे लोग आते हैं वर्ल्ड वाइड उसको विजिट करने के लिए। तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो मानते थे इन सूफी सेंट्स को, जो काफी रिस्पेक्ट करते थे, वो कहीं ना कहीं इनकी मज़ारों पे आने लगे। Now the period after thirteen century it saw new wave of Bhakti movement in North India. Thirteen century के बाद बच्चों, थर्टीन सेंचुरी में अगर आप देखें वहां पे इस्लाम जो है बहुत स्ट्रांग होल्ड पकड़ चुका था इंडिया के अंदर, है ना, and it was progressing at a very good pace. So this was the age when Islam, Brahmanical Hinduism, Sufism, different strands of Bhakti, Nathpanthi, Siddha, Yogi सब एक दूसरे को इन्फ्लुएंस कर रहे थे। भारत के अंदर अगर हम बात करें बच्चों तो मैक्सिमम जो थे हमारे जितने भी मैक्सिमम लाइक अगर हम बात करें जो किंगडम थी नॉर्थ इंडिया के अंदर, that was in that was in the control of Muslim rulers, maximum Muslim rulers, right. अब दिल्ली सल्तनत की बात कर लीजिए, आप मुगल एम्पायर की बात कर लीजिए, तो बहुत सारे टाउन्स हमने पढ़े हैं बच्चों, बहुत सारे किंगडम्स के बारे में हमने पढ़ा हुआ है। They were emerging and people were taking up new professions, right. तो खासकर अगर हम बात करें इसमें लेबरर्स थे, इसमें क्राफ्ट पर्सन थे, इसमें पेजेंट्स थे, राइट। तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि बच्चे अपने नए नए प्रोफेशंस यहाँ पे ले रहे थे। And they came to these saints. ये जो सेंट्स थे, जो संत महात्मा थे, जो अपने आइडियाज को प्रोक्लेम कर रहे थे, आइडियाज को लोगों तक बता रहे थे, ये सारे लोग जो अलग अलग प्रोफेशंस के थे इनको सुनने आते थे, समझने आते थे, इनको बड़ा अच्छा लगता था भाई इनकी बातों को सुनना, इनकी बातों को अडॉप्ट करना, क्योंकि नॉर्मल सिंपल बातें बताते थे एकदम लेमैन्स लैंग्वेज में। कुछ बड़े फेमस से बच्चे सेंट हुए जैसे कबीर दास जी और गुरु नानक जी, उन्होंने सारे ऑर्थोडॉक्स रिलीजन्स को बच्चे बहुत सिंपल सी बात है रिजेक्ट किया था। बहुत सारे ऐसे सेंट हुए तुलसीदास और सूरदास, जिन्होंने एग्जिस्टिंग बिलीफ्स को जो है समझा, माना। जैसे तुलसी जो थे भगवान राम के बहुत बड़े भक्त थे, है ना, और भगवान राम के बारे में उन्होंने बहुत सारी चीजें लिखी हैं। हनुमान चालीसा भी भाई तुलसीदास की रचित है, और हनुमान चालीसा के बारे में बड़ी फेमस फेमस स्टोरीज भी हैं कि किस तरीके से हनुमान चालीसा रची गई थी, है ना। श्री गुरु चरण सरोज रज है ना, आपको याद है हनुमान चालीसा किसी बच्चे को? चलो कोई बात नहीं, उस पर हम कभी और डिस्कशन करेंगे, है ना। फिलहाल मैं आपको बताता हूँ कि तुलसीदास ने हनुमान चालीसा रचित की है, he is the creator of that. And apart from that बच्चों, सूरदास वगैरह जो थे वो भी भगवान की भक्ति को काफी अच्छे तरीके से अपनी पोएट्स पोएम्स के थ्रू, अपनी पोएट्रीज के थ्रू बताते थे।
Now Tulsidas conceived God in the form of Lord Ram. Tulsidas के कॉम्पोजिशंस हैं, जैसे इन्होंने रामचरितमानस लिखी है अवधी भाषा में, right, and that is very very important. Then Surdas जो थे बच्चे, सूर के पद बड़े फेमस है, भगवान कृष्ण के बहुत बड़े फॉलोअर थे, तो सूरदास ने काफी खूबसूरत से पद लिखे हैं भाई हमारे भगवान कृष्ण की भक्ति में। इसी तरह मीराबाई थी, मीराबाई भी बड़ी फेमस हैं भाई भगवान कृष्ण की भक्ति के लिए। कहती हैं कि मेरे तो प्रभु गिरधर नागर दूसरों ना कोई पायो जी, मैंने राम रतन धन पायो, मैंने राम नाम का धन प्राप्त कर लिया है, मुझे दुनिया के किसी और धन की कोई भी जरूरत नहीं है। इनफैक्ट उनकी इस भक्ति को देख करके जो उनके हस्बैंड थे, उन्होंने एक तरीके से जो उनके हस्बैंड के साइड वाले थे, ससुराल वाले थे, उन, उन्होंने पॉइजन भी दिया और उन्होंने भगवान कृष्ण का नाम लेकर के जो है पॉइजन पी लिया, लेकिन ऐसा मानती कि उनको कुछ हुआ नहीं था। तो भगवान कृष्ण की भक्ति के लिए मीराबाई जाने जाती हैं, है ना। तो मतलब बहुत फेमस है बच्चे, बहुत सारी ऐसी स्टोरीज हैं भक्ति से रिलेटेड जो कि हमें हिस्ट्री में देखने को मिलती हैं, राइट। चलिए, जो कबीर दास जी के बच्चे अगर हम बात करें, सूरदास जी के जो आपके कॉम्पोजिशंस हैं, है ना, सूरदास जी के कॉम्पोजिशंस हैं वो आपके सूर सागर में दिए हुए हैं, तो ये काफी फेमस बुक है। सूर सागर, सुरसुरावली, साहित्य लहरी, ये सारी कॉम्पोजिशन जो आपके सूरदास जी के हैं, this is about Lord Krishna, उनकी भक्ति को रिगार्डिंग। तो ये सारे के सारे बच्चे अब तो आपको अवेलेबल मिल जाते हैं दूसरे फॉर्म्स में। आसाम के अंदर भी इन्हीं के टाइम पे, सूरदास के टाइम पे भी बच्चे एक, एक और सेंट रहा करते थे जिनका नाम था शंकरादेव, लेट फिफ्टीन सेंचुरी में। तो इन्होंने भी भगवान विष्णु की भक्ति में काफी सारी पोएम्स कंपोज की हैं आसामी भाषा के अंदर। He began the practice of setting up नामघर्स और हाउसेज ऑफ रेसिटेशन, यानी एक ऐसा एरिया जहां पे आप आइए, भगवान की भक्ति करिए, पोएट्रीज पढ़िए, मिलजुल करके आराम से साधना कीजिए, भक्ति करिए, प्रेयर करिए। तो ऐसे घरों को बोला जाता था नामघर। Now this tradition also included saints like Dadu Dayal, Ravidas, Mirabai. Mirabai एक राजपूत प्रिंसेस थी जिनका एक रॉयल फैमिली में जिनकी शादी हुई थी बच्चों, of Mewar. Now Mirabai became a disciple of Ravidas. एक ऐसे जाति से आते थे जिसको अनटचेबल जाति माना जाता था, तो मीराबाई उनकी शिष्य बन गई रविदास की हालत। जो मीराबाई की भक्ति है बच्चों भगवान को कृष्ण को लेकर के, वो बहुत विविड है, मतलब काफी ज्यादा मानी जाती है इनकी जो भक्ति है, that's very very important, right. Now चलिए, सो बेसिकली ये काफी, she was a major bhakti saint and regions associate, let's let's talk about that. तो she was a major bhakti saint and इन्होंने जितना भी डिवोशन दिखाया है बच्चों, वो किसको दिखाया है? लॉर्ड कृष्ण को, भगवान कृष्ण के बारे में लिखा हुआ है, right. Now she compose innumerable bhajans expressing her intense devotion. इनके सॉन्ग्स को भाई, इनके सॉन्ग्स जो थे, they openly challenge the norms of upper caste and that was very much popular with the people in Rajasthan and Gujarat. यानी इनके सॉन्ग्स जो हैं भाई राजस्थान गुजरात में काफी पॉपुलर है। मीरा की पदावली है, मीरा के पद कहे जाते हैं, मीरा की पदावली कही जाती है, तो कई बार हिंदी लिटरेचर में भी हमको पढ़ने को मिलता है। तो भाई मीरा की जो भक्ति है बच्चे, वो किसी से नहीं छुपी है। मीरा की भक्ति भगवान श्री कृष्ण को लेकर के बहुत इमेंस और बहुत रिस्पेक्टेड है हिस्ट्री के अंदर, राइट।
मेजर सेंट्स का जो बच्चों मेन फीचर था वो बहुत ये था कि भाई रीजनल लैंग्वेजेस, लोकल लैंग्वेजेस में लोग पोएम्स लिखते थे, पोएट्रीज लिखते थे और गाना वगैरह गाते थे, जिससे कॉमन आदमी इनसे रिलेट कर पाता था। Became very much popular and orally generation to generation इनके जो पद हैं, इनकी जो पोएम्स हैं, इनके जो क्रिएशंस हैं, वो पास ऑन होते चले गए लोगों से। तो that was so simple. Now usually जो मोस्ट डिप्राइव्ड कम्युनिटीज थी, विमेन थे, वो कहीं ना कहीं अपने एक्सपीरियंसेस को जोड़ करके आगे जनरेशंस को ये पास ऑन करते जाते थे। तो इस तरीके से जो ओरल लिटरेचर है बच्चों, कहीं ना कहीं आगे बढ़ता चला गया, पास ऑन होता चला गया और धीरे धीरे उस ओरल लिटरेचर को रिकॉर्ड करना भी स्टार्ट कर दिया। Now so the songs as we have them today are a creation of generations of people. बहुत सारे लोग जिन्होंने जिन्होंने उनको गाया है, जिन्होंने उनको समझा है, उन सारे के सारे लोगों का बच्चों क्रिएशन है। दो लोगों की जिंदगी पे हमें क्लोजर लुक डालेंगे, क्लोजर नजर डालेंगे। पहले तो हमारे कबीर दास हैं और दूसरे हमारे गुरु नानक देव हैं, ठीक है। कबीर बच्चे जो कि फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में रहा करते थे। If you talk about Kabir Das ji who lived in fifteenth and sixteenth of century, right, तो is one of the most influential saints. एक मुस्लिम फैमिली में को ने इनकी देखरेख की, जुलाहों की फैमिली थी, वीवर्स की फैमिली थी, that settled near the city of Banaras, जिसको आप वाराणसी के नाम से जानते हो। नाउ इनके जो वर्ड्स हैं उनको हम साखियां कहते हैं, सबद कहते हैं, right, they are called as साखियाज एंड पद। कबीर के पद कह लीजिए, कबीर के दोहे कह लीजिए, आप किसी तरीके से भी इनको रेफर कर सकते हैं। So they have been compose by him and बहुत सारे लोग थे जिन्होंने इनके पदों को समझा, जिन्होंने इनके पदों को सुना सुना, राइट। कबीर दास जी के दोहे, कबीर दास जी के पद जो हैं, जब लोग सुनते थे, पास ऑन करते थे, गांव गांव जाके गाते थे, लोगों को समझाते थे। कुछ ऐसे पदों को कलेक्ट करके बच्चों प्रॉपर तरीके से प्रिजर्व करके गुरु ग्रंथ साहिब में भी रखा गया है। और कबीर दास जी के जो होली बुक है, जो इसके फॉलोअर्स फॉलो करते हैं, that is called as बीजक। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? बीजक, राइट। इसी तरीके से बच्चों गुरु नानक देव जी की बात करें तो गुरु नानक देव जी ने भी सबको अपनाया है, है ना, सबको अपनाया है। एक कॉमननेस, एक यूनिटी उन्होंने जनरेट की लोगों के बीच में। जितने भी ऑर्थोडॉक्स पुराने तरीके के ट्रेडिशंस थे, पुराने बिलीफ्स थे, उन सबको बच्चों कहीं ना कहीं उन्होंने डिस्कार्ड किया। लंगर की जो प्रथा है सिखिज्म के अंदर, वो किसी को नहीं देखती। आप कभी लंगर खाने जाइए गुरुद्वारे में, आपसे कभी आपका जाति, आपका धर्म पूछ के आपको लंगर नहीं खिलाया जाता, है ना। आप गुरु का एकदम ध्यान करते हुए आप एकदम प्रेम से आराम से हाथ जोड़ के बैठिए, चाहे वो कोई भी इंसान हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो किसी कास्ट, किसी जाति, किसी रिलीजन का हो, सबका वेलकम है गुरुद्वारे के अंदर। हम सब जाते हैं, हमें बड़ा पीसफुल लगता है। तो बच्चे एक खूबसूरत सी प्रथा है जो कि स्टार्ट की थी, है ना, गुरु नानक से शुरुआत होती है, उसके बाद धीरे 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 दस गुरु हैं सिखिज्म के अंदर, जिन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें दुनिया को बताई हैं, वर्ल्ड को बताई हैं। और सिख कम्युनिटी के बारे में एक चीज बड़ी फेमस है कि दुनिया में कहीं भी प्रॉब्लम आ जाए, आपको सबसे पहले कोई खड़ा दिखेगा तो भाई वो आपकी सिख कम्युनिटी है। एंड ये बहुत खूबसूरत बात है बच्चे about the entire community, right. तो hats off to everyone. So Guru Nanak Dev ji का जन्म हुआ था बच्चे तालवंडी के अंदर, पाकिस्तान में, ननकाना साहिब कहते हैं जगह को अब। सो।
We know more about Guru Nanak than about Kabir. So he established, he travelled very much widely, इधर से उधर उन्होंने काफी कुछ ट्रैवल किया। उसके बाद इन्होंने एक सेंटर स्टैब्लिश किया करतारपुर में, जिसको हम डेरा बाबा नानक कहते हैं, रावी रिवर के पास में। Now a regular worship that consisted of singing of his own hymns was established there for his followers. इन्होंने खुद के अपने कुछ भक्ति के गाने बनाए लोगों को, समाज को ध्यान में रखते हुए, और इनके जो फॉलोअर्स थे, जो इनके शिष्य थे, उसको बड़े प्यार से गाते थे। Irrespective of the former creed, caste और gender, his followers they ate together in a common kitchen called langar. ना जाति पूछे, ना धर्म पूछे, ना पूछे ईमान, है ना। गुरु नानक जी का नाम अपने आप में ही महान है कि नहीं भाई? ना जाति पूछे, ना धर्म पूछे, ना पूछे ईमान, और गुरु नानक देव जी का जो नाम है वो अपने आप में ही महान। तो गुरु नानक देव जी के जो फॉलोअर्स थे, कभी उन्होंने पूछा नहीं कि आप किस जाति किस धर्म से आ रहे हैं। सब लोग मिलजुल करके खाते थे कॉमन किचन में, लंगर में। ये जो सेक्रेड स्पेस थी that was created by Guru Nanak, that was called as Dharamsal. अब इसको हम कहते हैं गुरुद्वारा। तो एक खूबसूरत सा प्लेस जहां पे आप आइए, गुरु की वाणी सुनिए, गुरु के वचन सुनिए, अच्छी अच्छी बातों को जानिए, लंगर करिए, प्रसाद ग्रहण करिए, एंड एक ब्यूटीफुल तरीके से एक अच्छे अच्छे थॉट्स लेकर के अपने मन में आप आगे बढ़िए, है ना। चलो, सो इनकी डेथ से पहले 1539 में जब गुरु नानक देव जी की डेथ हुई तो ये appointed one of his followers as a successor. तो इनका नाम था लहना, बट इनको बोला जाता है गुरु अंगद देव। तो गुरु अंगद देव को इन्होंने अपॉइंट किया कि अब, अब इसके बाद से जो मेरा अच्छा काम है उसको आप आगे बढ़ाइए, है ना। जो इस प्यारी प्यारी चीज को मैंने स्टार्ट किया उसको आगे सिग्निफाई करिए। सो बेसिकली अंगद, अंग का मतलब होता है अपने ही पार्ट को बिलोंग करने वाला, आपके खुद का बॉडी पार्ट। सो अंगद यहाँ पे सिग्निफाई करता है कि भाई गुरु नानक के ही पार्ट है। तो गुरु अंगद ने जितने भी कॉम्पोजिशन थे गुरु नानक के, उनको एक नई स्क्रिप्ट, एक नई भाषा में, गुरुमुखी भाषा का यूज करते हुए लिखा। इसको हम आदि ग्रंथ भी कहते हैं बच्चों, ठीक है। Now the three successors of Guru Angad also wrote under the name of Nanak, and जिन इनके जितने भी कॉम्पोजिशंस हैं सबको कंपाइल किया था गुरु अर्जन ने 1604 में। तो गुरु अर्जन देव ने सारे कॉम्पोजिशंस को, जितनी भी अच्छी अच्छी टीचिंग्स हैं गुरु नानक की, जितने भी उनकी फॉलोअर्स की टीचिंग्स हैं, सबको कंपाइल करके एक बुक बनाई जिसको आप कहते हैं आदि ग्रंथ। क्या बोलते हैं बच्चे हम लोग? आदि ग्रंथ, राइट। ना Nanak had huge impact on development from very beginning. इन्होंने importance of worship of one God पे इंसिस्ट किया कि भैया भगवान एक ओंकार, यानी एक भगवान पे विश्वास रखिए, उनके अच्छे कामों पे विश्वास रखिए। ही इंसिस्टेड that कि कास्ट, क्रीड, जेंडर कोई मतलब नहीं रखता मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए, एक अच्छा जीवन प्राप्त करने के लिए, सब बेकार की चीजें हैं, ठीक है। अगर आपकी भक्ति बहुत प्योर है, his idea was liberation was not that of state और inner bliss, but active life with a strong sense of social commitment. That is something really important. और आप देखिए अगर आप सिख समाज को देखेंगे तो बच्चे लोग गुरुद्वारा जाते हैं एंड गुरुद्वारा में जा करके आप देखोगे बच्चे सबको लंगर सर्व करते हैं, सब लोग सेवा करते हैं, मिलजुल करके काम करते हैं। तो जो यूनिटी है, वननेस है, बहुत प्यारी है बच्चे। कभी भी कोई भी नेशनल आपदा आती है ना, कोई कैलामिटी आती है, आप देखिए सिख समाज हमेशा आगे होता है, है ना। वो लोग लोगों की हेल्प करते हैं, बहुत बहुत ज्यादा हेल्पिंग होते हैं, बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो बच्चे एक हेल्पफुल जो नेचर है कहाँ से आया है? ये गुरु ने सिखाया है, है ना। गुरु नानक देव जी ने इस बात पर फोकस किया कि अपनी सोशल जिंदगी को जीजिए, आप सोशल कमिटमेंट करिए, अपने सोशल लाइफ को आप अच्छे तरीके से लिव करिए, और साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि लोगों की सेवा करिए, लोगों की अच्छाई करिए, भलाई करिए। यही आपके लिबरेशन के लिए बस काफी है, राइट। चलो, काफी लंबा सा चैप्टर है, काफी लंबी सी कहानी है, आज काफी सारी लंबी कहानी मैंने आपसे कर ली। मैं हमेशा कहता हूँ कि बाबू मोशाय पढ़ाई लंबी नहीं मजेदार होनी चाहिए, आज थोड़ी सी लंबी भी हो गई। चलिए, जब चल ही लिए हैं, जब इतना ले ही लिए हैं मालिक, इतना खर्चा हो ही गया है, तो एक बार एल्सवेयर और पढ़ लेते हैं। मार्टिन लूथर किंग, बच्चे मार्टिन लूथर किंग और क्रिश्चियन रिफॉर्मेशन मूवमेंट या प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन मूवमेंट। 15-16 सेंचुरी के अंदर रोमन कैथोलिक चर्च जो था क्रिश्चियनिटी के अंदर वो डोमिनेट करता था, है ना। और उन्होंने काफी सारा बच्चे कहीं ना कहीं आप ये मान लीजिए कि लोगों को डरा के रखा था, अलग अलग टाइप के टैक्सेस वसूलते थे भगवान के डर के नाम पे। तो जब प्रिंटिंग प्रेस डेवलप किया गुटेनबर्ग ने, उसके बाद बहुत सारे ऐसे ऑथर्स थे, बहुत सारे ऐसे राइटर्स थे जिन्होंने इन प्रैक्टिसेस को रिजेक्ट करना स्टार्ट किया। उसमें से एक थे आपके मार्टिन लूथर किंग, जिन्होंने लीड किया था प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन मूवमेंट। यानी ये चर्च के रोमन कैथोलिक सोसाइटी के ऐसी सारी चीजों को रिजेक्ट करते थे जो लोगों को बाउंड करती है किसी पर्टिकुलर रिचुअल को फॉलो करने में। तो जितने भी इनके मानने वाले लोग थे वो कहलाते हैं प्रोटेस्टेंट। तो आज बच्चों कहीं ना कहीं मतलब क्रिश्चियनिटी के अंदर दो बड़े सेक्ट हैं, दो बड़े ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप कहलाता है रोमन कैथोलिक, दूसरा कहलाता है प्रोटेस्टेंट। तो प्रोटेस्टेंट वो लोग हैं जो कि मार्टिन लूथर किंग के आइडियाज को बिलीव करते हैं, उनके आइडियाज को मानते हैं, और उन्होंने रोमन कैथोलिक जो पुराने रिजिड आइडियाज थे उनको रिजेक्ट किया था, right. So one of the most important leaders of the changes that took place within Christianity. He encouraged the use of language of ordinary people rather than Latin language. इन्होंने बाइबल को जर्मन भाषा में ट्रांसलेट किया था। जो अलग-अलग इंटेलिजेंस होते हैं, जो चर्च डोनेशन मांगते थे, टैक्स मांगते थे लोगों से, ठीक है, उन सब चीजों के अगेंस्ट थे बच्चे हमारे Martin Luther King. Now his writings are widely disseminated with the growing use of printing press. बहुत सारे प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियंस थे जो कि अपनी ओरिजिन को मार्टिन लूथर किंग की टीचिंग से रिलेट करते हैं। पहले क्या होता था कि भाई क्रिश्चियनिटी में एक रिचुअल होता है कि अगर आपको अपने पाप क्षमा करवाने हैं तो आपको पाप अगर सिंस जो आपने किए उसको जीरो अकाउंट कराना है तो आपको एक रिचुअल करना पड़ता है, उसको आप कन्फेशन कहते हैं, राइट। पहले क्या करते थे रोमन कैथोलिक चर्च में जो प्रीस्ट वगैरह होते थे इसके लिए पैसे लेते थे कि पैसे दीजिए और पाप खत्म करवाइए, अकाउंट जीरो हो जाएगा आपका। तो उन्होंने कहा ये सारी बातें भगवान नहीं बताता है, बट आप लोग करप्शन कर रहे हो यहाँ पे। इन सारी चीजों को इन्होंने रिजेक्ट करना स्टार्ट किया था। तो जो उनके फॉलोअर्स हैं बच्चों क्या कहलाते हैं, प्रोटेस्टेंट कहलाते हैं, ठीक है। चले, तो मेरा आज का सवाल बहुत सिंपल है आप बच्चों से, सवाल बहुत सिंपल यही है कि ये बताइए कि भाई हमारे मार्टिन लूथर किंग ने कौन सा मूवमेंट स्टार्ट किया था और जो कबीर दास जी की जितनी भी टीचिंग्स हैं वो जिस बुक में कंपाइल्ड है उस बुक को हम क्या कहते हैं। तो बस यही दो सवाल है आपसे करने के लिए, फटाफट से बताइए और इनाम पाइए। इनाम कुछ नहीं है भाई, इनाम में मेरे क्लैपिंग बहुत सारी है आपके लिए, ठीक है। चलो बच्चों इसी नोट के साथ इस चैप्टर को करते हैं थोड़ा सा समाप्त। मैं मिलता हूं आपसे अगले मजेदार वाले डिस्कशन में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए and stay tuned with PW। Bye bye.